नमस्कार आप देख रहे हैं टुड़े 24 न्यूज और मैं हूँ आपके साथ साफशी निर्वान गतिवाद में आज भारतिय जनता पार्टी ट्रेक्टर रैली निकाल गही है इस रैली के चलते आम आद्बी परिशानी में फस गया है कई किलोमीटर लंबा जाम लग गया है स्कूल बस भी इस जाम में फस ही दिख रही है आम लोगों का कहना है कि कोई पॉलिटिकल पार्टी कारिक्रम करे तो ऐसा करे जिससे आम लोगों को परिशानी ना हो तकरीवन दो घंटे से लोग जाम में फसे हुए है जाम किये लंबी तस्वीरे आप देख सकते हैं जो गाजेबाद के पुराने बसड़े से लगी हुई है यही से आज़नावियोग मार्केट इलाके से भारतिये जनता पार्टी ने ट्रेक्टर रैली का शुबारम किया था जिसमें उतरप्रदेश के स्वास्ते राज्यमंत्री और विधायत समेत कई बीजेपी के नेताफ शामी हुए थे पर शुबारम के विए से दस बुजे का टाइम तार बारा बच चुकिया हमें यहां पर क्या करें ओ क्यों परशान हो जाओ इतना परेशान नहीं तुम आईडी कहां आवाज भी लिए लोग ओलो आओ अरे यार तुम मुझे एंबुलेंस लेखने हैं एंबुलेंस होगी जाएंगे इसा है जाम लग चुका है पीछे तक बहुत ट्रैफिक हो जाएगा और इससे बहुत प्रॉब्लम आएगी वैसे ही यहां ट्रैफिक रहता है और इडी पहले से ट्रैफिक रहता है या पता नहीं कितने घंटे का जाम से जूजेगी पब्लिक सर क्या नाम है अब अच्छा रैली निकल दिया चाम लगा क्या कर दो हैं बहुत दुलवाब पूर है किसे को आपके जाना हो जाना हो जे फो आप में क्या करका है फोगी थोड़ी बहुत तो इस तरीके से जाम लगा है ट्यक्तर रेली निकल लिए चाहिए तरीके से बहुत दिक्कते हो रही है में भी दौर का जाना है काफी देर हो गई है पीछे तक जाम लगा हुआ है पीछे एंबूलेंस भी हो सकती है काफी कुछ परिशानी है हुआ है